कि सभी मत्रों को जेम मातरानी की जेम मापवानी की दोस्तों आप सबको एक चीछ बता दूंग मैं कि जैसे कि आप सबकी मेसेज आ रहे हैं और झाल कि आप जैसमें कि कई प्रकार के साथ नाउप मैसेज हैं कि तारा ग हुआ आता तार्क हुआ अब करको अधूमाबती आ और है जो इन सबके मेसेज आ रहे हैं तो दोस्तों जो जो आ रही है आने वाली है बस शुरू होने वाली है कुछ दिन में तो इसमें लोग बड़ी साथ नहीं चाहरें को कि इसमें बहुत मेहत्त होता है और मैं पहले भी करा पाया था कलती से कवो कि मैंने हलका ही कम लोगों का रखा था पेले भी उत तो बड़ी साहत न→ करना चाहा है और को आपको बदा दून कुछ लोगों को विशेस उसमें महाकाली काल भेरों करा रहा हूं Champ तो वह अलग थे वह ग्रून में नहीं है वह अलग से करा जिस के जिस भी साहथना के ज्यादा मैसेज होंगे तो तो उसी को ग्रुप की मात्यम से कराया जाएगा पहला तो नहीं सोच रहा था लेकिन इतने मैसेज आरा है कि अग्रु घ्झाली तो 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 चली नई देखूंगा के जो जो स्चुखोंगे को कोई साथना को कराऊंगा तो अभी तो नहें थोड़े से ग्रुप तो लास्ट में बनेगा बब मेसेज देखने आपके आए गानी द्वारा से विए सब्सक्राइब करते हैं तो आप देख लिएका ठीकना और मुझे बताइएगा ताकि मैं उसे शुछ चाहँ भी थोड़ा सा में फिर ही वाइँ तो तो देखो छिंदे मसता तो एक डिफिकल्टी साधना है तो उसको करना तो बहुत तकड़ा केड़ा पड़ जाता है तो वह चीज है तो जो सही होगा अच्छित होगा आप सब के लिए तो वह करा दी जाएगी मकर संक्रांदी की पिर्शय में आपको बता दूगां अब लोग बहुत लोग पूछ रहे है कि मकर संक्रांदी का तो मैं जो आपको पता रहा हूं इसाब कताब तो उसमें तो ऐसा है कि मकर संक्दान्ती तो आप कभी मना सकते हो उसमें कोई वह नहीं है जो मंदिर शीवा पूजा में आएगी वह तो पढ़ेगी पंद्रह तारिक को ठीक है और अगर परम पर रूप से चलती आ रही इतने सालों से वह चौदे तारिक कोई पढ़ती दोस्त नहीं है कोलने करके दोनों मकर सकता है मैं कोई दोस्त नहीं है जसको प्रीफ्रेश्स देना चाहिए हो दे सकते है थिक स्यवाटन कि जो पारेंपरे की रूप से चल रही है लगाता तो देख लेना आप देखना आप दिनों में गर्म हठा जाएगी क्योंकि यह हमेशा मैंने चेक किया है मकर सकनाधिका दिन थोड़े बड़े भी हो जाते है वो 25 दिसंबर की तो बाद बैसे ही है वो तो आज आज से देखना दिन भी बड़े आप दिन आपको बड़े लगेंगे राप छोटी लगेंगी थोड़े थोड़े बढ़ती चले जाएक दम से और यह शुबता है यह शुबता सुरू हो जाएगी दिन में शुबता आजाएगी और साधना पूजा पाठ इस सब में लोगों का मन भी आते हैं एक दम से और होली तक लगाता रही चलता रहता पसंद बंची में आई यह आया हुआ है सब मतलब अच्छे चीज़ मतलब दिन आते हैं बहुत तो यह है माम मेंटर आपका कुछी और मगर संक्रांदी को जो महादान होता है वो तिल का दान होता है तिल का दान तो जो ग्रह की बंदाने आपके बंदे से हैं वो कर जाती है और है जीवन परियंत्र जन्म से लेकर मृत्व परियंत्र तिल का बहुत महत्व है इसलिए आप देखें के मकन संक्रांदी पर तिल का ही महत्व है हर करद में तिल का माता है यह पूजा हो पाठ ओ जन्म हो इसलिए विए हुथ और मंगल प्राक्रम गेरण गरू पद है है मंगल प्राक्रम आत्म वन यक्ति करने की चमटा जो जारूपन मंगल एक विशेश आत्मसम्मान के साथ करना मंगल एक तेजस्वी व्यक्ति तो उसमें भी अगर सुर्ज मिल जाए तो महापराक्रमी और तेजस्वी हर गहा का गुण एक धर्म होता है तो वह सब चीजें होती हैं दोस्तों सब चीज है आपको दिये दिये सब समझ में आएगा मेरी प्यारे दोस्तों चलिए मैंने आपको थोड़ा सब दचानकरी दे दिया और आपके मैसेज मैं कल रीड करूंगा आज देखता हूं रात में आपके कितने मैसेज आते हैं सब्सक्राइब में साधना के हो गई है कि कि सफेद तिल काले तिल बूरा गी सफेद तिल काले तिल बूरा और घी इनको अलग अलग रख लें अब बूरे बूरा घी मिला करके सब्सक्राइब और बूरा घी मिला करके काले तिल जो तोनों अलग अलग बना ले थोड़े थोए ठीक है अब जो आपको पह काटने के लिए काले तिल काहवन में काले तिल शामागरी नहीं मिलेगी इसमें किपर कपूर का बुरादा करके मिलाने आप कि वहल लगड़ी पहश्पते हैं या मिस में बजार से लगणी मिलती है निक नहीं सो और तो भूब सुंदर मतलब प्रयोग बता रहा हूं मैं आपको पहले तो करना है आपको काले दिल से संकट काड़ने सब चीज़ों को हटाने के लिए नश्ट गंदी के लिए गंदी जीज़ों को और जो मंद्र है वह किवेज इतना है अम क्रीम कालिकाय नमा ठीक है एक सो आठ बार आहोतियां देनी आपको अब इसको आप बिलकुल मातरानी को अपना हवन समाफिस करते हुए आप बिलकुल इसको सामगरी को अलग करते हैं पर और आप जो सफेद तिल बुरा घी वाली साम पर लिए आहरो उम्स्री घ्रणापते जान रखना है आपको अपने जीवन में देख लिए क्योंकि सुब तिती है सुब नक्षात्र है और तिल का इसमें प्रियोग हो रहा है तो तीचस भी प्रियोग है इसमें आप चाहें तो बूरे की जगे गुड़ को मतलब बुरादा करके टूट कोड के बुला गोड मिला सकते हैं बहुत अतना पत्तर देगा जो आपको मतलब आसानी हो बूरा भी हो सकता है बूरा नहीं चक्ने बूरा बूरा समझ लो खान समझ लो रभा समझ लो और आप जब इस हवन को करेंगे तो आप अपने घंद में व मारम पड़ जाएगी तो ना पहले चीजों को चीजों को मतलब गलत नेगटिव उसको बाइब्स को हटा करके और फिर शुबता लाने का प्रियोग है जैसी राम और जैहनमान जी महाराद सभी को मकार संक्राद की बहुत-बहुत सब कामना है प्यारे मित्रों